यह जो आप पौधा देख रहे हैं, यह तुलसी का पौधा है और यहाँ कितना बड़ा हो चुका है यहाँ भी आप देख पा रहे होंगे। तो लगभग एक साल से पुराना यह पौधा है जो कि बहुत ही बड़ा हो गया है। तो इस तरीके के पौधे आप अपने घर पर बड़े कर सकते हैं तुलसी के। दो से तीन साल तक पौधा रहता है तुलसी का। तो आपको प्रूनिंग करना ज़रूरी है। जैसे यहाँ पर इस पौधे पर आप जो इतना बड़ा हुआ है तुलसी का पौधा, तो इसकी हमने प्रूनिंग की है। तो तुलसी का यहाँ जो मुख्य भाग देख रहे हैं आप, तो यह मुख्य शाखा देखिए। तो यहाँ जो मेन वुड है तुलसी के पौधे का, उसमें देखिए हमने प्रूनिंग की है और उसमें से कितनी सारी नई शाखाएँ निकली है। तो यहाँ देखिए एक छोटी सी डंठल दिख रही है जिसे हमने तोड़ दिया था यहाँ। तो इसके बाद में देखिए इसमें से बहुत सारी नई शाखाएँ निकली है। तो आपको जितने ज़्यादा आप पत्ते तोड़ते रहेंगे इसके, तो वहाँ से और ज़्यादा की साइड ब्रांचेस निकल जाती है। जैसे देखिए तीन साइड ब्रांचेस यहाँ पर निकली है, उसके नीचे के भाग से भी और शाखाएँ निकली है, वहाँ भी बहुत ही मोटी हो गई है। तो इसकी जो ब्रांचेस निकली है साइड वाली, तो इन शाखाओं पर भी प्रूनिंग करते पत्ते तोड़ते रहेंगे। इसमें जो आप जो फूल देख रहे थे थोड़ी देर पहले, तो उन फूलों को भी तोड़ते तो उसमें से साइड ब्रांचेस निकलती है। इस तरीके से तुलसी का पौधा जो पेड़ है उसे हम अच्छा आकार दे के एक बड़ा सा पौधा तैयार कर सकते हैं और दो से तीन साल तक रख सकते हैं। तो यहाँ हमने ज़मीन में लगाया हुआ यह पौधा था जो हमने बड़ा किया है। कुंडी में हम यह पौधा ज़्यादा बड़ा नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ कुंडी का साइज़ छोटा रहता है, तो वहाँ कुंडी टूट भी सकती है। यहाँ देखिए कितना बड़ा यहाँ पेड़ है। तो तुलसी के पौधे आप कटिंग से भी लगा सकते हैं और बीज से भी बड़ा कर सकते हैं, पर आप बीज से बड़ा करेंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा रिजल्ट, क्योंकि इस पर जो पुराने बड़े वाले पौधे रहते हैं उन पे जो मंजीरी आती है, यहाँ जो आप देख रहे हैं इस पर यहाँ इसे मंजीरी कहते हैं। तो यहाँ भगवान श्री कृष्ण को चढ़ाई जाती है। तो इसके अंदर में बीजे रहते। तो यहाँ जो हरी वाली आप देख रहे हैं मंजीरी, तो यहाँ अभी परिपक्व नहीं हुई है। जब यहाँ सूख जाती है तब आप इसमें जो बीज रहते हैं बारीक बारीक, तो वहाँ बीज आप जमा करके पौधा बड़ा कर सकते। तो तुलसी के बीज हमें एक पेपर के ऊपर में जमा करना है। तो सबसे पहले एक पेपर लीजिए, तो उस पेपर पर आप यहाँ मंजीरी है, इस मंजीरी की बीजे आपको सबसे पहले यहाँ मंजीरी आपको यहाँ जो छोटे छोटे दाने दिख रहे हैं जिसमें बीज रहते तो इन्हें आपको निकाल लेना है। तो यह हम निकाल रहे हैं, इसी तरीके से आपको भी निकालना है। तो यहाँ लकड़ी लकड़ी जो रहती है उन्हें हमें अलग कर देना है। तो एक मंजीरी के अंदर में बहुत सारे बीज रहते हैं, लगभग तीस चालीस छोटे छोटे दाने रहते हैं, एक इसमें बहुत आपको मिल जाएंगे। तो आपको पौधा चाहिए एक से दो पौधे, पर आप इन मंजीरी जो सूखी वाली रहती है इन्हें आप अगर फेंक भी देंगे मिट्टी में तो पौधा तैयार हो जाता है। तो इन्हें हम निकाल रहे हैं, देखिए इस तरीके से आपको भी अलग कर देना है यह मंजीरी। अब इससे क्या करना है आपको, हाथ में यहाँ मसल दीजिए। इससे क्या होगा, आप जैसे इसे रगड़ेंगे तो जो बारीक बारीक बीजे हैं वह निकलेंगे बाहर। देख सकते हैं आप, यहाँ है तुलसी के बीज जो बारीक वाले आपको मैं बता रहा था। तो इन बीजों को आपको मिट्टी में लगा देना है। तो अभी हम आपको दिखाते किस तरह आपको लगाना है। अभी बरसात का मौसम चालू हो चुका है, तो आप अभी जुलाई महीने में, अगस्त महीने में तुलसी के पौधे लगा सकते हैं और वातावरण अनुकूल होने के वजह से आपका पौधा भी अच्छी तरीके से ग्रो कर सकता है। और उधर में आपका यहाँ पौधा, अभी आपको स्टार्टिंग में हमने जो पौधा दिखाया कितना बड़ा हुआ, वैसे आप अपने घर पर तैयार कर सकते हैं। तो आपको जो मिट्टी लेनी है, जो इन बीजों को लगाना है, तो आप फिफ्टी परसेंट नॉर्मल सॉइल लीजिए, जो हमारे घर पे रहती है वहाँ मिट्टी लीजिए। साथ में आप जो वर्मी कंपोस्ट रहता है, गोबर का खाद है, तो वहाँ आप थर्टी परसेंट ले लीजिए। और जो नदी की रेत रहती है वहाँ ट्वेंटी परसेंट आप लीजिए। तो इन तीनों को आपको मिक्स करके यहाँ, या तो आपके पास ये तीनों चीज़ें नहीं है तो आप नॉर्मल घर की जो मिट्टी रहती है उसमें भी यहाँ पौधा बड़ा कर, कर सकते हैं। जैसे हम इस गमले में यहाँ देखिए हमने बीज, इस पर जो बीज थे वहाँ हमने फेंक दिए।
क्योंकि हो सकता है हमने जितने बीज फेंके उनमें से दस पंद्रह ही पौधा तैयार हो जाए। तो इसके लिए आपको पूरे बीज डाल देना है और उसके ऊपर हल्की हल्की मिट्टी आपको चढ़ा देनी है। आपको ज़्यादा पानी देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अभी बरसात का मौसम चालू हो चुका है तो आपको ज़्यादा पानी देने की ज़रूरत नहीं है। अगर मिट्टी सूखती है तो ही आप पानी दीजिए। तो यहाँ पौधे एक महीने के अंदर यहाँ पर अंकुरन हो जाएगा और इस तरीके से बड़े वाले पौधे तैयार हो जाते हैं फिर कुछ महीनों के बाद में। तो आप इन्हें अगर कुंडी में लगाना चाहते हैं तो कुंडी में या तो मिट्टी में लगा देना चाहते हैं तो आप इन पौधों को लगा सकते हैं। और आप चाहे तो तुलसी का पौधा किसी भी महीने में भी उगा सकते हैं। तो यह जो तुलसी का पौधा आप मेरे हाथ में देख रहे हैं, यह अभी बरसात के मौसम में हमने पहले ही इन बीजों को लगा दिया था, तो यह पौधा बड़ा हो चुका है। तो आप जैसे इस पौधे को लगाना भी है तो आप किसी भी मिट्टी में लगा सकते हैं। तो यहाँ हम एक कुंडी में हमारे पास जगह है तो यहाँ पर हम इस पौधे को लगा दे रहे हैं। तो जब भी आप पौधे निकालते हैं, ट्रांसप्लांट करते हैं दूसरी जगह लगाने के लिए, तो आपको ध्यान रखना है कि पौधे की जड़ें टूटे ना। तो आप किसी लकड़ी की सहायता से मिट्टी निकालें और साथ में पौधा भी निकल जाता है। और जड़ें अच्छी रहेंगी तो पौधा वापस नए जगह पर बड़ा होना चालू करता है, नहीं तो ख़राब भी हो सकता है। यहाँ आप ध्यान रखिए। तो यहाँ देखिए तुलसी का पौधा हम लगा रहे हैं, ऐसे ही आपको भी लगा देना है। हमारे प्लेलिस्ट में आपको बहुत सारे पौधों की कलम करना, जैसे कि आम, जामुन, इनके वीडियोज़ आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, तो आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं इन वीडियोज़ को।